hello friends, कैसे हैं आप लोग। मैं फिर से आप लोगों के बीच आ गया हूं डिस्कशन करने के लिए एक और नया टॉपिक। आप लोगों को ध्यान होगा पिछले वीडियो में हम लोग self induction, E M I electromagnetic induction वाला चैप्टर डिस्कस कर रहे थे। उस चैप्टर में हम लोगों ने ई एम आई होता क्या है, फैराडेज लॉ क्या होता है, लेंज लॉ क्या होता है, ये सब उसमें चीज़ें पढ़े थे। ठीक है, आज हम लोग उसी क्रम में थोड़ा सा और आगे पढ़ने वाले हैं, लेकिन आज जो भैया मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करूंगा, तो चलते हैं सीधे वीडियो के ऊपर। तो आज सबसे पहले छोटा सा टॉपिक डिस्कस कर लेता हूं, amount of induced charge from the change in magnetic flux। ठीक है, मतलब अपने क्या करा है, जब फ्लक्स में चेंज होगा तो उसमें करंट फ्लो होगी। अब सिंपल सी बात है, करंट कैसे फ्लो होगी, चार्ज होगा तभी तो करंट फ्लो होगी। तो कितना चार्ज इंड्यूस हुआ यह पता करना है, बहुत आसान है। देखो जरा, एज वी नो दैट, ऐसा इसमें कोई फॉर्मूला मैं लिखूं, नहीं लिखूंगा जो आपको पता ना हो। As we know that E is equal to minus d phi upon d t, आपको पता है, है कि नहीं। एंड जो ई क्या था, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, एक टाइप का बोल्ट ही तो था, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, E is equal to एक हम I R लिख सकते हैं, आर क्या है, रेजिस्टेंस। ठीक है, आई की जगह क्या लिख सकते हो, D Q upon D T, D Q upon D T, और ये हो गया आर। ठीक है, क्लियर। अब यहां पे लगाना चाहो तो माइनस भी लगा सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ये इस तरीके से, क्योंकि करंट जिस डायरेक्शन फ्लो होती है वहीं आपका अपोजिट डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन की करंट फ्लो होती है। ठीक है, तो माइनस वो लगा सकते हो। अब ये भी ई की वैल्यू है, ये भी ई की वैल्यू है, क्या करेंगे, माइनस यहाँ से ये दोनों को हम कंपेयर कर देंगे। तो इसको हम इक्वेशन फर्स्ट डाल देते हैं, इक्वेशन सेकंड डाल देते हैं। यहाँ लिख देंगे from equation first and second, तो क्या हो जाएगा, minus D phi upon D T equal to minus D Q upon D T into R. ठीक है, ये वाला भी आप सोच रहे हो कहाँ से आया, Q is equal to I T वाले फॉर्मूले से हमने लगाया। डी टी से D T cancel out, minus minus हट गया, तो हमारे पास जो फॉर्मूला आ गया वो आ गया D Q equal to D phi upon R. हम लोग इस फार्मूले से amount of induced charge, D Q क्या था, amount of induced charge from the change in magnetic flux, इस, इस फार्मूले का यूज करके हम लोग क्या करेंगे, हम induced charge को निकाल लेंगे। ठीक है, बस छोटा सा आपको बताना था। और ये रिलेशन जो है आपका ये इंपॉर्टेंट है, डेरिवेशन नहीं आता, क्योंकि ये जो रिलेशन है ये एक नंबर में कंपटीशन में पूछ लिया जाता है कि आपको चार ऑप्शन दिए होंगे, बताए पूछेगा कि बताओ भैया इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है, कौन सा रिलेशन सही है। ठीक है, तो आपको ये बताना रहता है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक भी हम लोगों का छोटा सा टॉपिक है। नेक्स्ट भैया जो टॉपिक है हम लोगों का वो है आपका Eddy current. ठीक है, बहुत आसान है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं Eddy current होता क्या है। Eddy current कंडक्टर, कंडक्टर में जो फ्लक्स लिंक है, किसी भी कंडक्टर में जो फ्लक्स लिंक है अगर उसमें आप चेंज करते हो तो वहां पर करंट डेवलप होता है। आपको पता है चेंज करने से इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप हुआ, डेवलप होगा इंड्यूस्ड ईएमएफ तो वहां पे करंट डेवलप होगी। तो वहां पर जो करंट डेवलप होती है उसी को बोलते हो Eddy current. और Eddy current इसका इसलिए नाम पड़ा क्योंकि एडी इसका मतलब होता है कॉन्सेंट्रिक सर्कुलर रिंग के फॉर्म में, इस तरीके से। इस तरीके से उनमें क्या होता है, करंट डेवलप होती है, तो उस करंट को क्या बोलते हो, Eddy current. ठीक है, फिर से समझ लीजिए, मान लेते हैं इस कंडक्टर में फ्लक्स लिंक है किसी भी तरीके से, अगर इसमें लिंक्ड फ्लक्स में हम फ्लक्स में चेंज करते हैं तो इसमें एक टाइप की करंट डेवलप हो जाएगी, उस करंट को क्या बोलते हो, Eddy current. ये कॉन्सेंट्रिक करंट इसमें डेवलप होती है। ठीक है, या उसके दूसरे तरीके से भी इसको बता सकते हो, किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में अगर हम एक मेटल या कंडक्टिंग, कंडक्टिंग कोई मटेरियल रखते हैं परपेंडिकुलर में, जैसे मान लेते हैं ये हमारी दोनों मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है और इसमें ऐसे कोई टुकड़ा रख दें कंडक्टिंग मटेरियल और इसको मूव कराएं तो क्या होगा, इसमें भी फ्लक्स में चेंज आएगा। जब इसमें फ्लक्स में चेंज आएगा तो इसमें कॉन्सेंट्रिक सर्कुलर रिंग में कुछ करंट डेवलप हो जाती है जो इसके मोशन को अपोज करती है। वो जो कॉन्सेंट्रिक सर्कुलर रिंग बनी वो कहलाती है Eddy current. Clear? Eddy current भैया डिपेंड करती है कि जो भी कंडक्टर आपने लिया है उसका एरिया कितना है। Eddy current को रिमूव नहीं कर सकते, we can not the remove, we can not remove the eddy current, but we can minimise. कैसे? By reducing the area of the conductor. जो भी आपने कंडक्टर लिया है अगर वो मैग्नेटिक फील्ड में रखा है तो उसमें जितना उसका ज़्यादा एरिया होगा उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर Eddy current डेवलप होंगी, और Eddy current हमेशा एनर्जी को लॉस करती है। ठीक है, तो इसको हम लोग रिमूव नहीं कर सकते, लेकिन हम मिनिमाइज कर सकते हैं। कैसे? By we can minimise, we can minimise by reducing area of conductor. Conductor के एरिया को कम करके हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल देते हैं, ट्रांसफार्मर जो हम लोग रेडियो वेडियो में या कहीं छोटे मोटे इंस्ट्रूमेंट में ट्रांसफार्मर लगा होता है, उसको कभी खोल के देखिए। जैसे ट्रांस-, जो ट्रांसफार्मर होता है वो इस तरीके से होता है आपका, ठीक है, इस तरीके से। आप सोचो चाहे तो इतना मोटा टुकड़ा भी तो ले सकते हो, उसके चाहे तो तार लपेट दो बन जाए। और आप जब खोल के देखोगे तो ये जो ट्रांसफार्मर होता है ये छोटी-छोटी बहुत पतली पतली स्ट्रिप्स का मिलके बना होता है। ये स्ट्रिप्स कुछ इन दो शेप्स की होती हैं, ये जो स्ट्रिप्स होती हैं ये तो ये इन दो शेप से मिलकर ये ट्रांसफार्मर आपका बना होता है। ये तो स्ट्रिप्स हैं, ये एक दूसरे से चिपकी जरूर होती हैं, लेकिन जिस मटेरियल से चिपकाई जाती हैं वो इंसुलेटेड होता है, एक दूसरे को बिल्कुल अलग करके रखता है। इसका मतलब क्या हुआ, ये ट्रांसफार्मर आपको दिख तो रहा है इतना मोटा है, लेकिन इसमें हर एक सीट एक दूसरे से अलग है। तो मैंने क्या कर दिया, कंडक्टर के एरिया को मिनिमाइज कर दिया। जब एरिया मिनिमाइज हो गया तो Eddy current की जो स्ट्रेंथ है वो क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। ठीक है, Eddy current एनर्जी को लॉस करती हैं, इसलिए हमारे लिए हार्मफुल होती हैं। Eddy current की वजह से ट्रांसफार्मर हमारे जो होते हैं उसमें ऑयल डाला जाता है। आप देखोगे ट्रांसफार्मर में ऑयल पड़ा होता है, वो ऑयल क्या करता है, हीट को एब्जॉर्ब करता है। हीट एब्जॉर्बिंग पावर उस ऑयल की बहुत ज़्यादा होती है। अगर वो ऑयल ना हो तो ट्रांसफार्मर की जो कॉइल्स हैं जल जाती हैं, कहते हैं ट्रांसफार्मर बेकार हो गया। जब ट्रांसफार्मर में वो ऑयल जो है कम हो जाता है, Eddy current तो ऑलरेडी जनरेट हो ही रही है, Eddy current की जो पावर को कोई एब्जॉर्ब करने वाला नहीं रहा, तो एब्जॉर्ब कौन करेगा, वहाँ की जो आसपास की कॉइल्स हैं वो उनको जला देता है। ठीक है, देखो तो अब क्या Eddy current हमारे लिए हमेशा से हार्मफुल रही है क्या? नहीं, हम इसका कोई यूज भी करते हैं। कौन कौन से Eddy current के जो यूज है भैया, वो पहला यूज हो गया आपका इंडक्शन फर्नेस में। इंडक्शन फर्नेस, भट्टी। ये हीट लॉस होता है, उस हीट लॉस को हमने भट्टी में नीचे लगा दिया, ऊपर भट्टी लगा दी, हीट लॉस को हम लोग उसमें लोहे को पिघलाने में काम आ जाता है, उस हीट को हम लोगों ने काम ला दिया, ठीक है। दूसरा है आपका मैग्नेटिक ब्रेक्स। मैग्नेटिक ब्रेक्स में हम लोग इसका यूज करते हैं, जैसे इलेक्ट्रिक ट्रेन्स होती हैं उनका जो पहिए को रोकने का काम करता है वो Eddy current के जरिए किया जाता है। आपने देखा होगा कुछ घरों में पहले इलेक्ट्रिक मीटर पुराने वाले, जिसमें एक छोट एक आपका डिस्क टाइप में थी वो घूमती रहती थी, वो भी due to the eddy current की वजह से था, ठीक है। स्पीडोमीटर, स्पीडोमीटर इन ऑटोमोबाइल्स, उसमें जो स्पीडोमीटर लगा था वो भी Eddy current की वजह से ही चलता है। ये सब उसके यूज भी हैं। जरूर नहीं कि सारी चीज़ हमारे लिए नुकसान हो, कुछ चीज़ हमारे लिए फ़ायदा भी करती हैं, कुछ चीज़ हमारे लिए नुकसान भी करती हैं, ठीक है। तो इसमें Eddy current को हम लोग we can not remove the eddy current but we can minimise by changing the, by reducing the area of the conductor. Clear? चलो, बस इतना छोटा सा आता है। अब हम लोग आज जो टॉपिक डिस्कस करेंगे अब नेक्स्ट, वो भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा बड़ा नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है, self induction. अब पूरा टॉपिक आज आपको मिलेगा self induction. अब बहुत आसान शब्दों में समझाऊंगा आपको, लेकिन बस वीडियो को स्किप मत करिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग तो शेयर करिए। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब वाला बटन दबा दीजिए, ठीक है। देखो, सेल्फ मतलब होता है स्वयं। मान लो मेरे घर में कुछ चेंज हो रहा है, मैंने कुछ चेंज किया, उस चेंज का असर, जब उस चेंज का असर मैं अपने घर पर देखूंगा कि मेरे घर में खुद पड़ोस में क्या रहा उसका मतलब नहीं है अभी, पड़ोस में तो बाद में देखेंगे, सबसे पहले मैं अपने घर में देखूंगा कि उस चेंज का असर क्या हो रहा है, तो वही प्रोसेस बोली जाती है self induction. इस कॉइल में हमने क्या किया, करंट फ्लो की, इस कॉइल में करंट फ्लो की, जो फ्लो हो रही है करंट में उसको चेंज किया तो क्या होगा, सबसे पहले जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी तो फ्लक्स जो जनरेट होगा वो इसमें तो लिंक होगा। जब हम इसमें इसी सर्किट में फ्लो होने वाली करंट में चेंज कर रहे हैं तो सबसे पहले जो फ्लक्स यहाँ जनरेट हुआ उसमें चेंज होगा।
इसका मतलब क्या है, इसी सर्किट में फ्लक्स में चेंज हो रहा है तो एक इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप हो जाता है, एक इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप हो जाता है जो इसमें फ्लो होने वाली करंट को क्या करता है, अपोज करता है। मतलब मैंने करंट इसी सर्किट में फ्लो किया, उसमें चेंज किया और इसी सर्किट में एक इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप हो गया जो इस होने वाले चेंज को अपोज करता है। इस प्रोसेस को भैया बोलते हैं self induction. ठीक है, इस प्रोसेस को बोलते हो self induction. जब हम किसी कॉइल में करंट को फ्लो ऑफ करंट को चेंज करते हैं, उस चेंज की वजह से magnetic flux में चेंज होता है और उसकी वजह से उसमें एक इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप होता है। और इसको भैया हम लोग कभी-कभी इस नाम से भी जानते हैं, बैक ईएमएफ के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ये अपोज करता है, उस प्रोसेस या इस फिनोमिना को ही कहा जाता है self induction. ठीक है, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, फाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आई। जितनी स्ट्रॉन्ग इसमें करंट फ्लो होगी उतनी ही स्ट्रॉन्ग magnetic flux इसमें जनरेट होगा, लिंक होगा। तो यहाँ पर phi is equal to L I, directly proportional हटाएँगे, एक कांस्टेंट ऐड, ऐड कर देंगे जो एल है, इसको हम लोग बोलते हैं coefficient of self induction. नाम पे देखते रहिएगा भैया, coefficient of self induction, या इसका दूसरा नाम है self inductance. ठीक है, तो दोनों वर्ड अलग-अलग हैं, एक ही, ये पूरा कहना पड़ेगा coefficient of self induction या self inductance. ठीक है, नाम अच्छे तरह से इसको क्लियर कर लीजिए। कोई कोई इसको self induction self induction बोलते हैं, गलत हो जाता है। Self induction, this is not a self induction, this process, whole process known as self induction, this symbol is known as self inductance. Okay, इसकी जो यूनिट होती है भैया, यूनिट होती है हेनरी, यूनिट होती है हेनरी, इसको एच से, कैपिटल एच से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर हम इंड्यूस ईएमएफ के टर्म में लिखना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं, देखो as we know that, as we know that E is equal to minus d phi upon D T. ठीक है, अब फाई की वैल्यू रख दो, तो E is equal to minus d upon D T, ये हो जाएगा एल आई, और एल तो कांस्टेंट है तो ये आ जाएगा E is equal to minus L D I upon D T. ठीक है, तो एक फॉर्मूला भैया ये भी आ गया, ये हो गया इंड्यूस ईएमएफ के टर्म में, ये हो गया magnetic flux के टर्म में। कठिन नहीं है, बस हमको थोड़ा सा यहीं पे समझना। तो self induction प्रोसेस होती क्या, ये आपको क्लियर हो गया, कुछ इसके बारे में हमने बता दिया। ठीक है, और आगे बढ़ते हैं इसी में। अब हमको बताना है self induction of a long solenoid, ये भी भैया आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो हेडिंग डाल देते हैं, self induction, self inductance of a long solenoid, ठीक है। बहुत आसान है। देखो मान लेते हैं ये एक solenoid ले लिया, ठीक है, जिसकी लेंथ कितनी है, एल है, और यहाँ पर कैपिटल एन क्या है, ये total number of turn, total number of turns, और ए क्या है, एरिया ऑफ ईच टर्न, ठीक है। इसमें जितने भी टर्न है उसका एरिया क्या है, कैपिटल है, ठीक। तो magnetic field, magnetic field inside solenoid क्या होगी, ये हम ड्राइव कर चुके हैं। क्या होता भैया, B equal to mu naught N I, ठीक है। यहां पर टोटल नंबर ऑफ टर्न है तो इसको हम लोग स्मॉल एन को ऐसे भी तो लिख सकते हैं। स्मॉल एन क्या होता है, number of turns in per unit length, ये तो लिखा है। स्मॉल एन को रिप्लेस कर देंगे mu naught capital N I upon L, ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। ये तो हो गया इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड। हमको फ्लक्स निकालना है, क्योंकि देखो जरा यहां से as we know that, as we know that phi is equal to L I, ये मैंने अभी निकाला, अभी पिछले यही निकाला था। हमको फाई किसी तरीके से निकाल दें, ठीक है, क्योंकि हम इसमें करंट में फ्लो करेंगे तो इसमें फ्लक्स जनरेट होगा, self induction प्रोसेस होगी, वो तुरंत हमने एक फॉर्मूले से निकाल दिया। अब हम इस फॉर्मूले से फाई निकाल दें, आंसर आ जाएगा। फाई कैसे निकलेगा, as phi is equal to B A, B cos theta, theta zero है यहाँ पर, ठीक है। बी की वैल्यू रख दो mu naught N I upon L into A. अब थोड़ा ध्यान समझिएगा, यहां पर, यहां पर ये जो फ्लक्स था, ये फ्लक्स का जो magnetic flux का फॉर्मूला है, magnetic flux linked in each turn, यहां पे लिख देंगे, ये जो लिखा हुआ है ये लिखा है magnetic flux linked with each turn, ठीक है, एक टर्न में कितना लिंक है, इतना, और यहाँ पर टोटल कितने टर्न है, कैपिटल है। तो यहाँ पर hence total linked flux, total linked flux हमको निकालना है, तो उसको कैपिटल एन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, mu naught N I A upon L into capital N, ठीक है, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। बस यही चीज यहाँ पर समझने वाली होती है। ये भी फाई की वैल्यू है, ये भी फाई की वैल्यू है, इसको इक्वेशन स्टार डाल देते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा from equation star and star dash, बस हो गया answer. L I is equal to mu naught N square I A upon L, I से I cancel out, L is equal to mu naught N square A upon L, ठीक है। ये आपका आ गया कि self inductance of a long solenoid. बस यहीं पे थोड़ा समझना होता है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। आई थिंक कोई दिक्कत नहीं आई होगी यहाँ पर। एक बार कभी-कभी एक फॉर्मूला पूछ लिया था, देखो वो थोड़ा सा फॉर्मूला ये था, self inductance of a plane circular coil. कुछ नहीं करना है, सीधे सीधे यही फॉर्मूला लिखिए, L is equal to mu naught N square pi R by two. R क्या था, रेडियस, उस plane circular coil की जो रेडियस है वो आर थी, और ये पाई आर बाई टू यहाँ रख देना है बस। डेरिवेशन नहीं आता इसलिए मैं डेरिवेशन यहाँ पे अभी आपको नहीं बता रहा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको फॉर्मूला ये भी थोड़ा ध्यान रख देना है बस, plane circular coil का self inductance दिस, ठीक है। चलो हम लोग अब एक कदम और आगे बढ़ते हैं self induction वाले ही उसमें। देखो अब इसे मान लेते हैं ये कॉइल है, ठीक है, इसमें करंट फ्लो कर रहे हो तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या करेगा, इसको अपोज करेगा। तो अब आसानी से तो करंट फ्लो नहीं होगा, हमको कुछ काम करना पड़ेगा एक करंट को फ्लो करने के लिए, कुछ काम करना पड़ेगा ना कि वो करंट हमारी इसमें लगातार फ्लो हो सके, maintain the flow of current. तो हमको यहां पर क्या निकालना है, energy stored in an inductor, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है कि आप कितना वर्क कर रहे हो एक इसमें करंट को फ्लो कर, करंट के फ्लो को मेंटेन करने के लिए, वही वर्क इसमें एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाएगा। ठीक है, देखो इसमें हमको करंट फ्लो करना है जीरो से आई नॉट, ये आई नॉट तक की करंट को हमको मान लेते कोई एक आई नॉट करंट है, कोई एक लेवल मान लेते हैं, उतनी करंट को हमको उसमें कंटिन्यू फ्लो करना है। तो सबसे पहले ये जान ले कि छोटा अमाउंट करंट को फ्लो कराने में कितना हमने वर्क किया या कितना हमको वर्क करना पड़ रहा है। देखो, as we know that W is equal to Q V, ये फॉर्मूला हम आपको सेकेंड चैप्टर कैपेसिटेंस पोटेंशियल वाले में बता चुके हैं। ठीक है, यही फॉर्मूला यहाँ यूज कर देना है। छोटा सा अमाउंट, छोटा सा करंट को, तो D W is equal to Q, और यहाँ पे Q को क्या लिख देंगे, I D T, Q is equal to I T होता है, तो I current कितने टाइम के लिए, छोटे से टाइम के लिए, तो यहाँ लिख देंगे small amount of work done, small amount of work done in D T time, ठीक है, यहाँ लिख देंगे इन टाइम डी टी लिख दो, और यहाँ पर V, तो यहाँ पर हम V को क्या लेके चल रहे हैं, E लेके चल रहे हैं। ठीक है, और ये आ गया आपका। ठीक है, अब उसके बाद I या E, ये करंट ऊपर की ओर फ्लो होगी और जो इंड्यूस ईएमएफ है वो जो वर्क कर रहा है वो नीचे की ओर वर्क कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हमको जो वर्क करना पड़ेगा वो माइनस में करना पड़ेगा। नहीं समझा, देखो करंट फ्लो ही ऊपर, जो इंड्यूस ईएमएफ में डेवलप हुआ है बैक ईएमएफ, वो वर्क कर रहा है नीचे की तरफ अपोज करने के लिए। ठीक है, तो हमको इस करंट को फ्लो कराना है, तो हमको जो वर्क करना पड़ेगा वो ऊपर की ओर वर्क करना पड़ेगा, मतलब इसके अगेंस्ट में, इसलिए हमने यहाँ पे लगा दिया माइनस। क्लियर, तो यहाँ पर as E equal to minus L D I upon D T, ठीक है, वैल्यू पुट कर दो, तो D W equal to minus minus plus हो जाएगा, तो I D T L D I upon D T, D T D T cancel out, तो D W is equal to L I D T. ठीक है, यानी कि छोटे से टाइम में कितना करंट फ्लो करना पड़ा, इतना, तो हमको तो इतना करंट फ्लो कराना है ना, hence Total work done, total work done, तो W is equal to integrate कर देंगे जीरो से I naught L I D T, बस इंटीग्रेशन कर दीजिए। तो W is equal to L, ये हो जाएगा I square by two zero I naught, तो W is equal to L I naught square by two. तो W is equal to, इसको फॉर्मूला सही से लिख दें, ये आ गया। मतलब हमको आई नॉट करंट को अगर कंटिन्यू फ्लो कराना है तो इतना वर्क हमको करना पड़ेगा। यही वर्क डन उसमें एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो जाता है। इसको हम लोग यू से रिप्रेजेंट करते हैं, U is equal to one upon two L I naught square. ठीक है, तो ये फार्मूला आपको कभी-कभी डेरिवेशन करने के लिए पूछ लिया जाता है। ठीक है, और बहुत आसान है, कुछ कठिन नहीं है। क्लियर। अब एक छोटा सा टॉपिक बचा है और आज का ये self induction वाला टॉपिक आपका क्लोज हो जाएगा। देखो अभी हमने एक कॉइल को लेकर सब कुछ किया, तो हम अब पढ़ लेते हैं grouping of coils. तो ग्रुपिंग को हम दो तरीके से ग्रुप कर सकते हैं, एक सीरीज और एक पैरेलल। एक सीरीज, दूसरा आपका पैरेलल। ठीक है, मान लेते हैं दो मैंने ये इंडक्ट, inductor ले लिया, ये सीरीज में लग गए और इन दो को हमने लगा दिया पैरेलल में। ठीक है, इनका self inductance L वन है, इनका एल टू है, इनका एल वन है, इनका एल टू है। तो नेट Inductance कितना होगा, तो L is equal to L one plus L two, और इसका हो जाएगा वन अपान करके। ठीक है, तो ये आपका हो गया और ये आपका इधर हो गया। ठीक, कुछ कठिन नहीं है। तो इसी के साथ ही एक लगे एक और चीज ध्यान में आ गई, नोट करके। कभी-कभी पूछ लेते हैं कि एक मेटल की रिंग है और ये एक मैग्नेट है, ये नीचे गिर रही है, इसमें ये मेटल की रिंग टूटी नहीं है, तो बताओ यहां पर जो एक्सेलरेशन डेवलप होगा, एक्सेलरेशन जो डेवलप होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी। एक केस ये पूछ लेते हैं, दूसरा केस ये पूछते हैं कि एक जो मेटल की रिंग है ये, ये ब्रोकन है, ये टूटी हुई है, ये ब्रोकन, ब्रोकन मेटल रिंग, ठीक है, ये ब्रोकन नहीं है। और इसमें अगर कोई एक मैग्नेट का टुकड़ा गिरता है तो उसमें एक्सेलरेशन कितना होगा, ध्यान रखेंगे हमेशा अगर मेटल की रिंग टूटी नहीं है तो वहाँ पर जो एक्सेलरेशन होगा वो हमेशा ग्रेविटी एक्सेलरेशन से कम होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये हमेशा यहाँ पे इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप हुआ करंट की वजह से, ये हमेशा मैग्नेट को अपोज करेगा, इसलिए कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन कम हो जाता है। और फ्लक्स लिंक्ड होने के लिए सर्किट में कहीं भी टूटा फाटी नहीं होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए, क्लोज सर्किट होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर तो टूटा है, ये देखो ये टूटा हुआ है, इसलिए इसमें कोई लिंक्ड फ्लक्स काम नहीं करेगा, इसलिए यहाँ पर जो एक्सेलरेशन होता है वो ग्रेविटी एक्सेलरेशन के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये दो चीज़ अभी ध्यान में आ गए तुरंत, मैंने कहा आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिया जाए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग म्यूचुअल इंडक्शन वाला जो टॉपिक है पूरा पूरा डिस्कस करेंगे, लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपको छोटा सा काम करना है। जिन्होंने भैया अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए, और जिन्होंने अभी अब तक अपने फ्रेंड को भी नहीं बताया कि हाँ ऐसा कोई एक चैनल भी है जहाँ आप लोग के हिसाब से पढ़ाया जाता है, तो मेरी रिक्वेस्ट है जल्दी जल्दी लोगों आप अपने फ्रेंड्स को भी बता दीजिए और उनको भी जोड़िए, ठीक है। तो उसी के साथ ही भैया आप लोग अपना अच्छे से ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का भी ध्यान रखिए, क्योंकि इस समय का समय जो इस समय चल रहा है ये सही नहीं चल रहा है, ठीक है। तो संभल के रहना है और अपने परिवार को भी संभाल करके रखना है, अपनी पढ़ाई भी करना है, ठीक है। तो इसी के साथ ही लेते हैं आपसे विदा, कल मिलते हैं। Take care and bye bye.